गुड मॉर्निंग आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा जो एग्जाम्पलर एनसीईआरटी होती है हमारी एनसीईआरटी के अलावा एग्जाम्पलर एनसीईआरटी उसमें सिक्स चैप्टर के यानी लीनियर इनइक्वालिटीज़ के क्वेश्चंस राइट जो ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं तो ये वन मार्कर आ सकते हैं। जैसे फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि if x is less than five तो इनमें से कौन सी ऑप्शन सही होगी? तो बेसिकली कर क्या रहा है, अगर आप सारी ऑप्शंस को चेक करें तो माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमने क्या पढ़ा था, ये एक्चुअल में शिफ्टिंग करते हैं, या तो आप शिफ्टिंग कर दो, नहीं तो हमने पढ़ा था जैसे ही माइनस फाइव से माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो साइन इक्वलिटी चेंज हो जाता है। यहाँ पे लेस देन है तो ये ग्रेटर देन बन जाएगा। तो इसमें से कौन सी ऑप्शन सही है हमें बतानी है। तो इक्वल टू तो है ही नहीं, है ना, इक्वल टू तो ऐसे ही ये चली गई, यानी दो ऑप्शन गई। अब माइनस एक्स जो है माइनस फाइव से बड़ा हो गया, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारी करेक्ट हो गई। अब चलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन पे। हाँ, क्वेश्चन कह रहा है कि एक्स और वाई कोई भी दो रियल नंबर है जिसमें एक्स लेस देन वाई है, और हम क्या कर रहे हैं, बी से डिवाइड कर रहे हैं, और बी क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, बी है लेस देन ज़ीरो, यानी बी एक ऐसा नंबर है जो ज़ीरो से छोटा है, यानी इसका मतलब हो गया बी नेगेटिव है। तो हमने क्या पढ़ा था कि जब भी हम किसी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं, यानी मैंने बी से डिवाइड किया, बी एक एक्चुअल में नेगेटिव नंबर है, क्वेश्चन में ही गिवन है। जैसे माइनस बी हो, बी जो है माइनस वन हो सकता है, माइनस टू, कोई भी रैंडमली नंबर। तो जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाता है। हालांकि यहाँ दिख नहीं रहा माइनस, बट क्योंकि बी खुद बोला गया वो नेगेटिव है तो वो साइन चेंज करेगा, और इक्वल टू साइन तो ऑप्शन गई। तो कौन सी ऑप्शन बचती है अब इन दोनों में से कौन सी करेक्ट होगी, तो हम देख रहे हैं सी ऑप्शन करेक्ट होगी। अब चलते हैं ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पे। हमें इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करना है, तो बहुत आसान है। हम क्या करेंगे, पहले सेवनटीन को उधर ले जाते हैं, तो सेवनटीन को उधर ले जाएंगे तो ये बन जाएगा माइनस थर्टी, माइनस थर्टीन और minus seventeen minus thirty. Minus से डिवाइड करेंगे थ्री से तो ये बन जाएगा टेन, बट साइन चेंज होगा क्योंकि इनइक्वालिटी चेंज हो गई है, तो ये बन जाएगा ग्रेटर देन टेन। तो एक्स जो होगा वो टेन से ग्रेटर आ जाएगा। तो यानी इसका मतलब हो गया x belongs to open bracket ten to infinity, ये हमारा आंसर आना चाहिए। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो गई। <clears throat> अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी सेकेंड, मैंने क्लास में बताया था आपको कि क्या होता है कि जब भी कोई मॉड एक्स ए से छोटा होता है, ये हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है और आपको याद भी रखनी है कि जब भी मॉड एक्स ए से लेस होता है तो हम कहते हैं कि एक्स जो होगा वो माइनस ए से ए के बीच में आएगा, ठीक बात है। तो यानी उसी प्रॉपर्टी को अगर हम फॉलो करें यहाँ पे, और यहाँ पे इक्वल टू नहीं है तो इक्वल टू वाले साइन तो वैसे ही हट जाएंगे, ठीक है ना। मतलब अगर यहाँ इक्वल टू नहीं होगा तो हम ये कहेंगे कि मॉड एक्स अगर थ्री से छोटा है तो इसका मतलब x जो होगा वो माइनस थ्री से थ्री आएगा, मतलब सिर्फ इक्वल टू साइन हट जाएगा बस। तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट है? ऑप्शन नंबर बी हमारी करेक्ट आंसर है। ठीक है, ये मैंने प्रूव भी करवाया था, एक बार आपको दोबारा रियलाइज़ करवा देता हूँ, रिवाइज करवा देता हूँ कि हमने पढ़ा कि मॉड एक्स जो है वो less than equal to a है, तो क्या प्रॉपर्टी लगेगी? तो मैंने बताया इसका आंसर आएगा कि एक्स लाई करेगा माइनस ए से लेके ए के बीच में। अब कैसे किया, तो हम क्या करते हैं, हमने ना चैप्टर नंबर टू में पढ़ा था मॉड एक्स को हम लिख सकते हैं x when x is positive, क्योंकि जब एक्स ज़ीरो से बड़ा है तो मॉड का यूज़ किया है वो तो ऑलरेडी पॉजिटिव आएगा। बट जब एक्स लेस देन ज़ीरो है और तो हमारा ये एक्स नेगेटिव आ रहा है और हमें आंसर पॉजिटिव चाहिए, तो उसको पॉजिटिव करने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये हमने पढ़ा था मॉड में, राइट। तो ये कंसेप्ट यहाँ लगाऊंगा मैं, और इक्वल टू हम कहीं भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब मैं इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करने के लिए केस वन ले रहा हूँ कि जब x पॉजिटिव होगा तो ये इनइक्वालिटी क्या बनेगी। तो हमने बोला जब x पॉजिटिव होगा यानी ज़ीरो से बड़ा हुआ तो ये इनइक्वालिटी कैसे बिहेव करेगी, देखिए। तो जब x ज़ीरो से बड़ा होगा तो लेफ्ट लेफ्ट वाली लेफ्ट साइड वाली टर्म x हो जाएगी, क्योंकि x ज़ीरो से बड़ा है। तो हमारे पास इनइक्वालिटी ऑलरेडी सॉल्व होकर आ गई कि भी x ए से छोटा होगा। फिर हम चलते हैं कि अगर x ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो सॉरी लेस देन ज़ीरो होगा तो क्या होगा। तो हम कहेंगे x अगर लेस देन ज़ीरो होगा तो हमारी इनइक्वालिटी ऐसे बिहेव करेगी कि माइनस एक्स हो जाएगा मॉड की जगह। तो मैंने ना इस वाली इनइक्वालिटी में इसकी जगह माइनस एक्स पुट कर दिया, तो ये क्या बन जाएगा। अब यहाँ पे हमारा माइनस एक्स है, माइनस से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, तो हमारा आ जाएगा एक्स माइनस ए से ग्रेटर। तो हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारा एक्स है वो या तो माइनस ए से ग्रेटर है, यानी या तो ये टर्म है और या ये टर्म है। तो इन दोनों में कॉमन कौन सा है, तो हम कहेंगे इसका मतलब होगा कॉमन पार्ट हो गया कि x बिलोंग्स टू होगा माइनस ए से लेके ए के बीच में। तो यही मैंने बोला था, तो ये हमने प्रूव कर दिया। तो यानी इस प्रॉपर्टी के बेस पे हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। अब चलते हैं मॉड एक्स बी से ग्रेटर है तो क्या होगा, और ऑब्वियसली बी पॉजिटिव नंबर है। तो इसके बाद मैंने एक और दूसरी प्रॉपर्टी बताई थी, ये तो वही एक प्रॉपर्टी, आपको ये रिजल्ट भी याद रखना है कि whenever mod x less than a होगा तो हमारी ये प्रॉपर्टी होगी। यानी इसका मतलब मैं एक और क्वेश्चन बता देता हूँ कि अगर आपसे मैं कहूँ ना कि mod x minus one two से लेस है तो क्या होगा, तो आप कहेंगे इसका मतलब हो गया कि एक्स माइनस वन या तो टू से लेस होगा या ये इसी के नेगेटिव से बड़ा होगा, पिछली वाली प्रॉपर्टी। अब मुझे एक्स निकालना है तो एक्स निकालने के लिए मैंने माइनस वन हटाने के लिए प्लस वन किया दोनों साइड, तो इधर थ्री हो जाएगा, इधर माइनस वन हो जाएगा, यानी एक्स लाई करेगा माइनस वन से थ्री के बीच में।
अगर ये प्रॉपर्टी ऐसी होती x plus two is less than five तो हम कहते हैं कि x प्लस टू जो होगा वो फाइव से छोटा होगा या फिर माइनस फाइव से बड़ा होगा। तो माइनस टू हटाते हैं तो जैसे ही माइनस टू हटाएँगे तो ये थ्री आ जाएगा, ये माइनस सेवन आ जाएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम क्वेश्चन करते हैं। एक और कर लेते हैं। अगर मैं बोलूँ टू एक्स प्लस थ्री हमारा माइनस सेवन से छोटा है, तो अब क्या करेंगे? तो ज़्यादातर बच्चे क्या करेंगे, इसमें प्रॉपर्टी लगाएँगे कि हम कहेंगे कि two x plus three minus seven से छोटा होगा या इसी के पॉजिटिव से बड़ा होगा, बट यहाँ पे ही क्वेश्चन हमारा गलत हो जाएगा। क्यों? क्यों गलत होगा? क्योंकि हमने सीधा सीधा प्रॉपर्टी लगा दी, बट ये प्रॉपर्टी तो तभी मैच करेगी ना, यानी जो मॉड एक्स की प्रॉपर्टी है, मॉड एक्स ए से छोटा होगा तो एक्स माइनस ए से ए के बीच में लाई करेगा, ये प्रॉपर्टी ठीक है, बट ये तो तभी लगेगी जब ए पॉजिटिव नंबर है हमारा। अगर ए नेगेटिव नंबर है तो मॉड तो कभी नेगेटिव से छोटा होता नहीं है। तो यानी ये प्रॉपर्टी, अगर ये भाई साहब क्वेश्चन आ भी गया कि ये मॉड माइनस सिक्स सेवन से छोटा है, तो हम कहेंगे मॉड तो माइनस से तो छोटा होता ही नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका जो आंसर होगा हम कहेंगे इसका तो आंसर ही नहीं आ पाएगा, क्योंकि कोई भी मॉड नेगेटिव तो होता ही नहीं है। तो इसका हम कहेंगे इसका मतलब हो गया इट इज़ नॉट पॉसिबल, तो एक्स बिलोंग्स टू फाइव, यानी एक्स नल सेट है, यानी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं आ सकता इस क्वेश्चन का, ठीक है। <clears throat> तो ये तो हुई एक प्रॉपर्टी। अब तो अब दूसरी प्रॉपर्टी देखते हैं कि अभी तो हमने पढ़ा मॉड एक्स अगर ए से छोटा होगा तो एक्स माइनस ए से ए के बीच में नहीं करेगा। अब प्रॉपर्टी देखते हैं अगर मॉड एक्स ए से बड़ा होगा तो क्या होगा। फिर से दो केस बना लेंगे बेटा, पहला case when x is positive और दूसरा case when x is negative. अगर एक्स पॉजिटिव होगा तो मॉड एक्स की जगह लिख देंगे एक्स, तो आ जाएगा एक्स ए से ग्रेटर, ये तो यहीं रुक गई। अगर एक्स नेगेटिव है तो मॉड एक्स की जगह लिख देंगे माइनस एक्स, इसको सॉल्व किया माइनस से <coughs> दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दिया तो इनइक्वालिटी चेंज हो गई। अब सॉल्यूशन क्या आएगा देखें, अब हमारा सॉल्यूशन आएगा ये माइनस इन्फिनिटी, ये प्लस इन्फिनिटी, ये माइनस ए, ये ए, तो एक्स माइनस ए से छोटा है, हम कह रहे हैं ये आंसर आ रहा है और हमारा ये आंसर आ रहा है। तो दोनों को जब कंबाइन करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे और कह रहे हैं या तो ये कैसे होगा या ये, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा x belongs to minus infinity से minus a union a to infinity.
तो ये हमें केस याद रखना है। और अगर यहाँ इक्वल टू होगा तो माइनस ए के साथ भी इक्वल टू लगा देंगे और ए के साथ भी इक्वल टू लगा देंगे, ठीक है। यानी इसका मतलब हुआ कि अगर मैं बोलूँगा कि मॉड एक्स सेवन से बड़ा है तो आप कह देंगे इसका मतलब हो गया एक्स जो होगा वो तो या तो सेवन से इन्फिनिटी जाएगा या ये इसी के नेगेटिव से छोटा होगा, ठीक है ना। ये आपका आंसर आ जाएगा। अब हम इसी को प्रॉपर्टी को यूज़ करते हैं। यहाँ कह रहा है ये बी एक पॉजिटिव नंबर है और मॉड एक्स बी से छोटा है, बड़ा है, तो यानी सेकंड प्रॉपर्टी लगी। इसका मतलब जो एक्स होगा वो कहाँ लाई करेगा, वो लाई करेगा या तो बी से इन्फिनिटी के बीच में या ये इसी के नेगेटिव से छोटा होगा, यानी माइनस इन्फिनिटी से माइनस बी। कौन सी ऑप्शन करेक्ट हुई? <clears throat> अब ये इक्वल टू नहीं है तो इसका मतलब ये ओपन ब्रैकेट हो जाएगा, ठीक है ना, इक्वल टू नहीं लगा हुआ इनइक्वलिटी में, तो ये ऑप्शन गई, ये ऑप्शन गई क्योंकि यूनियन है, तो ये हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। अब इसी के बेस पे अगला क्वेश्चन करते हैं कि x माइनस फाइव जो है, x माइनस फाइव फाइव से बड़ा है, ठीक है ना, तो सेकंड प्रॉपर्टी लगी, तो एक इसका मतलब हो जाएगा ए या तो x माइनस फाइव हमारा एक्स माइनस वन या तो फाइव से ग्रेटर होगा या फिर x minus one, x minus one five से ग्रेटर होगा या ये माइनस फाइव से छोटा होगा, दो ही पॉसिबिलिटी है। तो एक्स सिक्स से ग्रेटर आ जाएगा या फिर एक्स माइनस फोर से ग्रेटर लेस हो जाएगा। तो हमारी इनइक्वालिटी क्या बन जाएगी, हमारा आंसर आ जाएगा कि x जो होगा इक्वल टू नहीं लगा हुआ है तो माइनस इन्फिनिटी से minus four union six to infinity, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे ऑप्शन थोड़ी गलत दी हुई है, तो ऑप्शन गलत कैसे है देखो आप, पहली बात ये ऑप्शन तो बिल्कुल गई, अब ऑप्शन ए और सी में से होगा तो यहाँ पे सिक्स के साथ क्लोज ब्रैकेट लगा हुआ है, नहीं हो सकता, ये हो सकता है बट एक मिस्टेक हुई हुई है यहाँ पे इन्फिनिटी के साथ भी वो क्लोज ब्रैकेट लगा हुआ है, तो ये ओपन ब्रैकेट होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर हमारी सी करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं ट्वेंटी फिफ्थ पे, लेस देन है तो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, हमारी लगेगी प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट जो हमने आज पढ़ी। तो इसमें क्या होगा, हम कहेंगे एक्स प्लस टू जो होगा वो लाई करेगा नाइन और माइनस नाइन के बीच में, यानी अगर लेस देन होगा ना तो माइनस ए से ए के बीच में लाई करेगा, मोर देन होगा तो ए से ग्रेटर या माइनस ए से छोटा। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा सेवन, ये आ जाएगा माइनस इलेवन। तो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी ठीक हुई, यानी एक्स लाई कर रहा है हमारा माइनस इलेवन से सेवन के बीच में, तो ये हमारी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गई, ठीक है। तो ये सारे के सारे कौन से क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पलर एनसीईआरटी के क्वेश्चन हैं, ठीक है। या आपने ट्राई कर लेनी है सारी एक बार।
अब ये कह रहा है कि ये इनइक्वालिटी क्या रिप्रेजेंट करे, कौन सा आंसर मैच कर सकता है इसमें। तो अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे जो हमारा जो शेडेड रीजन है, कॉमन रीजन, वो कहाँ लाई कर रहा है, वो हमारा लाई कर रहा है माइनस फाइव से लेके फाइव के बीच में, है ना। देखो हमारा आंसर ये माइनस फाइव से लेके फाइव के बीच में आ रहा है, यानी इसका मतलब है जो मेरा एक्स है, वाई की बात हम कर ही नहीं रहे कि वाई तो कुछ भी हो सकता है क्योंकि इन्फिनिटी जा रहा है, है ना। जब हमने एक्स इक्वल टू फाइव की लाइन पढ़ी होगी तो कैसी पढ़ी होगी, एक्स फाइव पे सीधी लाइन। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा जो एरिया आ रहा है वो फाइव से माइनस फाइव के बीच में आ रहा है ना। तो हम क्या कह रहे हैं, इसका मतलब ये कौन सी प्रॉपर्टी, जो आज ही हमने दो प्रॉपर्टी पढ़ी उसमें एक्स माइनस फाइव और फाइव के बीच में लाई कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, मॉड एक्स जो होगा <clears throat> वो फाइव से लेस के बीच होगा। अब यहाँ पे डॉटेड रीजन तो है नहीं, है ना। यहाँ पे अब ये क्वेश्चन में थोड़ा सा क्लियरिटी नहीं दी हुई कि क्या आंसर, मतलब ये डॉटेड रीजन है कि नहीं। उन्नीस पूरे को कवर किया हुआ है, माइनस फाइव को भी कवर किया हुआ है, तो इसका मतलब हमारा answer mod x less than five होना चाहिए, यानी ग्रेटर देन की तो ऑप्शन ही गई। अब हमारे पास ऑप्शन बचती है ए के भी, यहाँ थोड़ा सा डाइसी है, एक बार देखो ध्यान से आप कि कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए। मैं यहाँ हटाता हूँ इसको ज़रा, है ना, इक्वल टू फाइव के साथ इंक्लूड है कि नहीं वो देखना पड़ेगा। अब फाइव इन्होंने मार्क नहीं किया हुआ, फाइव कहाँ पे है, तो अगर यहाँ पे फाइव मार्क किया हुआ है कि यहाँ है तो इसका मतलब, और डॉटेड लाइन में है, शेडेड है, इसका मतलब फाइव को कवर कर रहा है। तो अगर ये माइनस फाइव यहाँ है तो इसका मतलब ये इसको कवर कर रहा है, इसलिए बी ऑप्शन हो जाएगा। बट अगर फाइव थोड़ा सा पहले है, ठीक है, या इसको होलो सर्कल किया हुआ है तो ये काउंट नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर ये आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली मेंशन नहीं है फाइव और माइनस फाइव कहाँ पे है, ठीक है। तो हम सेफर साइड पे जाएंगे कि फाइव भी इंक्लूड हो रहा है, ठीक है। यानी अगर इसमें ए ऑप्शन भी लगा देंगे तो गलत नहीं कर सकते कि क्वेश्चन में प्रॉब्लम है थोड़ी सी, इनकम्प्लीट ऑप्शन दी हुई है। अब चलें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये कहना है choose the correct answer from the given four option. फिर से एमसीक्यू आ गए कि कौन सा आंसर करेक्ट है। तो आप नंबर लाइन पे देखो, यहाँ पे ये कह रहा है हॉलो सर्कल है, यानी यहाँ क्लियरिटी दी हुई है कि फाइव काउंट नहीं हो रहा और फाइव से ग्रेटर नंबर है, यानी ये इन्फिनिटी ये माइनस इन्फिनिटी, यानी हमारा आंसर इधर से स्टार्ट होके ये सारे आ रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, एक्स लाई करेगा फाइव से लेकर इन्फिनिटी, बट फाइव काउंट नहीं होगा क्योंकि फाइव पे हॉलो सर्कल है, तो यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी। अब चलते हैं आगे। <clears throat> यहाँ पे भी देखिए डार्क तो क्लियर दिख नहीं रहा है वैसे आपको, बट फिर भी हम डार्क ही क्लियर नहीं दिख रहा है कि क्या आंसर है हमारा। हाँ, दोनों साइड डार्क है। ये थोड़ा सा अगर इसको ध्यान से देखने की कोशिश करें तो शायद ये यहाँ पे भी डार्क होना ज़रूरी चाहिए, डार्क नहीं है कहीं पे भी, ठीक है ना। तो हम मान ये देख लेते हैं कि ये ऑप्शन थोड़ा सा डार्क, इससे डार्क लग रहा है ये रीजन, तो हम कह सकते हैं यानी ये पूछना चाहता है, ठीक है, ये पूछना चाहता है। तो ये माइनस इन्फिनिटी से नाइन बाई टू है, तो हम कहेंगे माइनस इन्फिनिटी से नाइन बाई टू हो जाएगा, ये क्लोज ब्रैकेट हो जाएगा। और बाई चांस ये डार्क होता तो हम कहते हैं नाइन बाई टू से लेके इन्फिनिटी होता, ठीक है ना। तो क्योंकि ऐसी कोई ऑप्शन है अगर, यानी इसका मतलब ये रीजन है तो हम कहेंगे ये आंसर आएगा, और अगर ये रीजन है तो हमारा ये ऑप्शन आएगा। तो क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन होना चाहिए, यहाँ दिख नहीं रहा है हमें, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे ये डार्कर मान दिख रहा है थोड़ा सा, तो ये कह सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी से लेके सेवन बाई टू का, बट सेवन बाई टू पे हॉलो सर्कल है, तो ये नहीं ऑप्शन ही आ जाएगी हमारे पास। यहाँ पे ये डार्कर है दिख रहा है फिर से, यानी माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू होगा और फिर ये क्लोज ब्रैकेट आ जाएगा। और बाई चांस ये वाला डार्क हो, होगा तो हमारा आंसर टू से इन्फिनिटी आएगा। तो यानी बहुत बेसिक से क्वेश्चन है, माइनस टू से इन्फिनिटी आ जाएगा। तो ये बहुत बेसिक से क्वेश्चन है, हमें नंबर लाइन पे देख के बताना है कि क्या आंसर आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्रू फॉल्स है। ये कह रहा है कि अगर एक्स बी वाई एक्स वाई से छोटा और बी नेगेटिव नंबर से हमने डिवाइड किया तो क्या होगा, हमें पता है इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, बट यहाँ पे इसने नहीं की हुई, इसका मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स है। अगला कि अगर x y greater than zero है, अगर दो नंबर का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है तो एक्स जीरो से बड़ा होगा और वाई जीरो से छोटा होगा, ऐसा नहीं है। अगर एक्स वाई दो नंबर का प्रोडक्ट जीरो से बड़ा है तो दो ही पॉसिबिलिटी होंगी, दो नंबर का प्रोडक्ट पॉजिटिव कब आता है, जब दोनों पॉजिटिव हो या दोनों नेगेटिव। बट यहाँ कह रहा है कि एक्स पॉजिटिव है वाई नेगेटिव है, ये भी फॉल्स है। एक्स वाई जीरो से बड़ा है तो हमने अभी बोला डिस्कस किया कि दो पॉसिबिलिटी होगी, या तो एक्स लेस देन जीरो होगा वाई लेस देन जीरो होगा, और या फिर एक्स भी पॉजिटिव होगा वाई पॉजिटिव होगा, तो ये को एक ऑप्शन हो सकती है। अब एक्स वाई जीरो से छोटा है, दो टर्म का प्रोडक्ट जीरो से छोटा है, नेगेटिव है, तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होगी, दोनों नेगेटिव तो नहीं हो सकते इसके अकॉर्डिंग, तो ये फॉल्स हो गई, ठीक है। अगला कह रहा है कि इसको प्लॉट करो कि एक्स माइनस फाइव से लेस है, एक्स माइनस फाइव से लेस है एंड एक्स माइनस टू से छोटा है, तो कॉमन पार्ट कौन सा है, ये वाला, ये वाला रीजन, तो इसका मतलब इसका सॉल्यूशन होना चाहिए माइनस इन्फिनिटी से माइनस फाइव, तो यानी स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगी। अगला देखते हैं, एक्स माइनस फाइव से छोटा है, एक्स माइनस फाइव से छोटा है ये वाला रीजन, और एक्स टू से बड़ा है, एंड लगा हुआ है, तो एंड का मतलब तो हो गया कॉमन पार्ट, तो कॉमन पार्ट तो यहाँ है नहीं, तो इसका मतलब इसका सोल्यूशन नल सेट आएगा, बट ये कह रहा है ये आए तो ये तो फॉल्स है। अब है कि एक्स माइनस टू से ग्रेटर है और नाइन से लेस है, माइनस टू से ग्रेटर है तो ये अब फॉलो सर्कल आ गया, नाइन से लेस है तो ये सर्कल आ गया, तो कॉमन पार्ट आ रहा है माइनस टू से नाइन, तो यानी ये ऑप्शन ट्रू हो जाएगी, ठीक है। Mod x greater than five है, mod x greater than five अभी हमने पढ़ी थी प्रॉपर्टी, अगर मॉड फाइव से बड़ा तो या तो फाइव से बड़ा होगा या एक्स माइनस फाइव से छोटा होगा, यानी हमारी ऑप्शन क्या होगी, एक्स होगा माइनस इन्फिनिटी से minus five union five to infinity. तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट, तो मतलब ये ऑप्शन तो है ही नहीं, ट्रू फॉल्स है, तो आप कहेंगे कि फॉल्स है। क्यों फॉल्स है, यहाँ पे फाइव के साथ क्लोज ब्रैकेट लगा रखा है जो हो नहीं सकता। मॉड एक्स थ्री से छोटा, फोर से छोटा है, तो इसका मतलब ये फोर और माइनस फोर के बीच में लाई करेगा, ठीक है। इसका मतलब एक्स माइनस फोर से फोर के बीच में लाई करेगा, तो यानी ये स्टेटमेंट ट्रू है। अब देखते हैं ये, ये कह रहा है कि graph of x less than three क्या आएगा। तो अब पहली बात जो हमने पढ़ा था कि एक्स लेस देन थ्री है, तो हम ना एक्स के इक्वल टू थ्री पे एक्चुअल में ग्राफ बनाते हैं, बट ये कब बनाते हैं, जब एक्स इक्वल टू थ्री हो या उससे लेस हो, क्योंकि थ्री भी हो सकता है और उससे लेस भी हो सकता है। बट अगर यहाँ पे इक्वल टू नहीं है थ्री पे, तो हम डॉटेड लाइन बनाते हैं, यानी ये वाला ग्राफ तो हो जाएगा एक्स लेस देन थ्री के लिए, इक्वल टू थ्री के लिए। बट अगर x less than equal to three होता, इक्वल टू ना होता, तो हम यहाँ डॉटेड लाइन बनाते हैं, क्योंकि थ्री एग्जैक्ट नहीं है और थ्री से लेस वाले सारे हैं, तो ये होता। बट ध्यान से देखो, उसने यहाँ पे लाइन नहीं बना रखी है, लाइन बना रखी है बेसिकली, तो ये आंसर ठीक हो गया। यानी उस ऑप्शन से इसका मतलब ये लाइन बना रहा है, इसका मतलब जो हमने पहले क्वेश्चन किया था यहाँ पे कि यहाँ पे लाइन नहीं थी, लाइन नहीं थी इसका मतलब है ये फाइव को इंक्लूड नहीं कर रहा, बेसिकली ये उस लॉजिक पे चल रहा है कि फाइव नहीं है, तो इसका मतलब हमारा एरिया जो होना चाहिए इसका वो होना चाहिए फाइव और माइनस फाइव के बीच में, इक्वल टू भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये <clears throat> लाइन से डिनोट कर रहा है उस पार्ट को। इसका मतलब हमारा ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होना चाहिए। <clears throat> यानी एनसीईआरटी में ये लाइन को प्लॉट करके मार्क कर रहे हैं कि हम उसको कवर तब कर रहे हैं जब लाइन हो, तो इसका मतलब बीच का एरिया कौन सा होगा, माइनस फाइव से फाइव, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे। यहाँ कह रहे हैं कि एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो और, अ, एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, इसको प्लॉट करो। तो ठीक है, एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो कहाँ होता है, ये तो वैसे ही पता है आपको, एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो इस साइड होता है सारा का सारा, और ये सारी शेडिंग वही कह रहा है, और ये भी डार्क है, लाइन भी है, मतलब इक्वल टू भी है, तो ये हमारा ऑप्शन ट्रू है, यानी ये फॉल्स हो जाएगी हमारी, ठीक है, ऊपर वाला फॉल्स है। तो ये हमने मिसलेनियस क्वेश्चन करें। अब y लेस देन ज़ीरो है, y less than zero negative कहाँ होता है, डाउनवर्ड, बट ये तो अपवर्ड दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स है। अब x पॉजिटिव है, y नेगेटिव है, x पॉजिटिव कहाँ होता है, इधर, y नेगेटिव कहाँ होता है, इधर, तो कॉमन रीजन ये आ गया, बट वो कहाँ दिखा रहा है, वो दिखा रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो ये भी फॉल्स हो गई, ठीक है। अब x पॉजिटिव है, x पॉजिटिव है और y लेस देन वन है, तो पहले ना y इक्वल टू वन बना लेते हैं, y इक्वल टू वन ये लाइन हो जाएगी, अब इसकी शेडिंग करने के लिए वो एक्स हम ज़ीरो ज़ीरो पुट कर देते हैं ओरिजिन, तो जैसे ज़ीरो ज़ीरो पुट करेंगे इस इनइक्वालिटी में एक्स तो आ नहीं रहा, वाई जब पुट करेंगे तो zero less than one true आ रही है, तो इसकी शेडिंग ओरिजिन की तरफ जाएगी, यानी नीचे वाला रीजन आएगा। और एक्स पॉजिटिव है तो सिर्फ यहाँ पे रखेंगे, यानी कॉमन रीजन ये हो गया हमारा, ये हमारा कॉमन रीजन होगा, बट ये तो ऊपर की तरफ कर रहा था, यानी ये भी गलत है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। तो ये ग्राफिकल अप्रोच है जो आपने बनाई नहीं है। अब अगला चलते हैं, एक्स प्लस वाई ज़ीरो से बड़ा है, तो ना पहले हम क्या करते हैं, x plus y equal to zero का ग्राफ बनाते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, वाई एक्स का नेगेटिव है, यानी जो भी आप एक्स की वैल्यू पुट करेंगे वाई उसी का नेगेटिव आएगा। यानी एक्स की वैल्यू ज़ीरो पुट की तो ज़ीरो, वन पुट किया तो माइनस वन, उसके बाद टू पुट किया तो minus two, minus one put किया तो वन, तो यानी ग्राफ कुछ इस तरह से चला जाएगा। ये हमारी लाइन हो गई इसकी x plus y equal to zero की। अब शेडिंग के लिए हम क्या करते हैं, कोई भी पॉइंट ले लेते हैं, जैसे मैं टू ज़ीरो ले रहा हूँ तो टू ज़ीरो ही है, तो जब हम इसमें टू प्लस ज़ीरो पुट करेंगे तो टू प्लस ज़ीरो ज़ीरो से बड़ा है, टू ज़ीरो से बड़ा है, ट्रू है, यानी शेडिंग इस पॉइंट की तरफ जाएगी, यानी इसकी तरफ जाएगी हमारी, तो यानी ये ग्राफ ठीक है, तो हम कहेंगे यस ये स्टेटमेंट, ये हमारा ग्राफ ट्रू है। ठीक है, तो ये हमने पहले एम सी क्यूज़ किए इसी के बेस पे, और लास्ट में बचते हैं अब ट्रू फॉल्स और फिलिप्स। ये तो बहुत आसान है, जैसे ही हम माइनस फोर से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, ये बन जाएगा minus three, but inequality change होगी, यहाँ पे आ जाएगा लेस देन इक्वल टू। ये वाला देखते हैं, तो पहले माइनस थ्री से माइनस थ्री डिवाइड करेंगे जब हम, तो ये आ जाएगा x by four, but inequality change हो गई, तो यहाँ पे ये फोर उधर चला जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा ग्रेटर देन इक्वल टू। ये वाला पार्ट मैंने बताया था कि क्या होता है कि हम अपो सीधा हम नंबर को उधर नहीं ले जाते, तो पहले हम टू को एज इट इज़ रख के एक्स प्लस टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे स्क्वायर हो गया, फिर उसको उधर ले जाएंगे, तो ये हमारे पास बच गया एक्स प्लस टू ज़ीरो से बड़ा, यानी एक्स माइनस टू से ग्रेटर होगा, तो यहाँ आ जाएगा माइनस टू। अभी कह रहा है कि अगर एक्स माइनस फाइव से बड़ा है तो फोर से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, तो फोर तो पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो पॉजिटिव क्वांटिटी में इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी, एज इट इज़ रह जाएगा। अब अगर x ग्रेटर देन वाई है और z एक नेगेटिव नंबर है, तो जब आप एक नेगेटिव नंबर से किसी इनइक्वालिटी को मल्टीप्लाई करते हो तो वो इनइक्वालिटी चेंज होती है। तो जैसे ही हमने z से मल्टीप्लाई किया तो इनइक्वालिटी ऐसे ना होके चेंज हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी। ठीक है, और फिर उसने कहा कि यहाँ माइनस भी लगा रखा है, तो माइनस लगाने पे क्या हुआ, अब माइनस से भी मल्टीप्लाई करना है, तो जैसे ही हम माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वापस वैसी ही आ जाएगी, यानी यहाँ पे ये ग्रेटर देन साइन आ जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है ये। अब देखते हैं यहाँ पे p ग्रेटर देन ज़ीरो है, q लेस देन ज़ीरो है, तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू होगी। तो देखो बेटा, q अगर लेस देन ज़ीरो है, मैं इसको ऐसे ही बना देता हूँ, q लेस देन ज़ीरो है तो माइनस क्यू कैसे बिहेव करेगा, तो हम कहेंगे माइनस क्यू जो होगा वो ज़ीरो से बड़ा हो जाएगा, अब मैं दोनों साइड पी ऐड कर देता हूँ, तो जैसे ही मैं इस साइड भी पी ऐड करूँगा और इस साइड भी पी ऐड करूँगा तो मेरे पास ये आंसर आ जाएगा, यानी ऐसा मैंने बना दिया तो इसका मतलब मेरे पास यहाँ ग्रेटर देन ज़ीरो आ जाएगा। नहीं तो आप कोई भी नंबर चूज़ कर कर देख लेना, पी को आप वन मान लेना, क्यू को आप माइनस वन मान लेना, कोई भी रेंडमली नंबर, तो वन और हमें चाहिए पी माइनस क्यू, तो ये आ जाएगा टू और पी है वन, तो टू और वन में कौन सा बड़ा है ये, तो हम इसको ऐसे भी देख सकते हैं, ठीक है। अब x प्लस टू फाइव से बड़ा है तो कौन से दो केस होंगे, या तो x प्लस टू फाइव से बड़ा होगा या फिर x plus two five minus five से छोटा होगा, यही पढ़ा था हमने। तो x या तो थ्री से ग्रेटर होगा या फिर x माइनस सेवन से छोटा होगा, तो कहेंगे या तो ये माइनस सेवन से छोटा होगा या ये ग्रेटर देन थ्री हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट किसकी बात करते हैं, minus two x plus one greater than nine है, पहले वन वन को तो ले जाएंगे, फिर टू से डिवाइड कर देंगे माइनस टू से, तो साइन चेंज हो जाएगा, तो x माइनस फोर से छोटा या बराबर होगा। तो ये हमने इस वाले ट्यूटोरियल में जो हमने वाली क्लास के अंदर ये सारे मिसलिनियस इसके एग्जाम्पलर NCERT के सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कर डाले। अब आप इनको प्रैक्टिस करिए और परफेक्ट हो जाइए इस टॉपिक में, ठीक है। तो आई होप आपको सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे और इसके जो बचे क्वेश्चन है बड़े वाले ग्राफ वाले ये भी एक बार ट्राई कर लेना, ठीक है। Thank you and happy new year to all of you.